डूंगरपुर जिला कलेक्टर व जिला निर्वाचन अधिकारी अंकित कुमार सिंह मंगलवार को सीमलवाड़ा क्षेत्र के दौरे पर रहे। इस दौरान उन्होंने चौरासी विधानसभा उपचुनाव के मद्देनजर राजस्थान गुजरात की Sarthuna check post, Sarthuna polling booth व सीमलवाड़ा रिटर्निंग अधिकारी ऑफिस का निरीक्षण किया। वहीं चुनाव से जुड़े अधिकारियों व कार्मिकों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए। आचार संहिता का उल्लंघन पाए जाने पर पीठ वीडियो को नोटिस जारी किया गया है। वहीं चौरासी विधानसभा उपचुनाव को लेकर पहला नामांकन दाखिल किया गया। आप देख रहे हैं डूंगरपुर ख़बर फास्ट न्यूज़ चैनल। चैनल को सब्सक्राइब करें एवं खबर को लाइक जरूर करें। जिला निर्वाचन अधिकारी व जिला कलेक्टर अंकित कुमार सिंह मंगलवार को सीमलवाड़ा पहुंचे। इस दौरान उन्होंने रिटर्निंग ऑफिस एसडीएम कार्यालय सीमलवाड़ा का निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने रिटर्निंग ऑफिसर कपिल कुमार कोठारी के साथ सभी चुनाव प्रकोष्ठ के प्रभारियों से अभी तक की प्रगति के बारे में जानकारी ली। वहीं मिली कमियों को दूर करने के आवश्यक निर्देश दिए। इसके साथ ही नाम निर्देशन के बारे में आवश्यक सुझाव दिए। इसके बाद जिला निर्वाचन अधिकारी व जिला कलेक्टर अंकित कुमार सिंह राजस्थान गुजरात के सरथुना बॉर्डर पहुंचे, जहां उन्होंने उपचुनाव के तहत स्थापित चेक पोस्ट का निरीक्षण किया। वहीं इस मौके पर उन्होंने पुलिस व वहां तैनात एफएसटी टीम को वहां से गुजरने वाले वाहनों की सघन जांच करने के निर्देश दिए। इधर अपने दौरे के दौरान जिला निर्वाचन अधिकारी अंकित कुमार सिंह ने मतदान बूथ राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय सरतूना का भी अवलोकन किया। साथ ही बूथों की आवश्यक व्यवस्थाओं को दीपावली अवकाश से पूर्व करने के निर्देश संस्था प्रधान व बीएलओ को दिए। इस दौरान सहायक रिटर्निंग अधिकारी चिखली एसडीएम मनसुख डामोर, तहसीलदार भीवाराम वर्मा, तहसीलदार झौथरी नितेश पंचोली, पुलिस उप अधीक्षक राजकुमार राजौरा, चुनाव प्रकोष्ठ प्रभारी परेश पंचाल, मयक कलाल, रमेश जोशी, विपिन नवलखा, प्रकाश नायक, आशीष पंड्या, हार्दिक पंड्या, दिव्यकांत शाह, प्रकाश भोई, नारायण सिंह, महिपाल बरंडा, जयेश सरपोटा, उमंग त्रिवेदी सहित उपस्थित थे। रिटर्निंग अधिकारी कपिल कुमार कोठारी ने ग्राम पंचायत पीठ ग्राम विकास अधिकारी जिग्नेश सुथार को नोटिस जारी किया है। रिटर्निंग अधिकारी कपिल कुमार कोठारी ने बताया कि आचार संहिता का उल्लंघन पाए जाने पर कारण बताओ नोटिस जारी किया है। ग्राम पंचायत पीठ में नई बस्ती स्कूल के पास एक भवन के ऊपर एक पार्टी विशेष का बैनर लगा मिला था, जबकि आचार संहिता लागू होने पर सभी को दिशा निर्देश दिए गए थे। चौरासी विधानसभा उपचुनाव को लेकर मंगलवार को पहला नामांकन दाखिल किया गया। इंडियन पीपुल्स ग्रीन पार्टी से अंबाडा चिखली निवासी शंकरलाल बामनिया पुत्र मोतीलाल बामनिया ने नामांकन रिटर्निंग ऑफिसर कपिल कुमार कोठारी के समक्ष पेश किया।
इससे पूर्व शंकर लाल अपने समर्थकों के साथ घोड़े पर बैठकर रिटर्निंग ऑफिसर कार्यालय के बाहर पहुंचा, जिसके बाद गाजे बाजे के साथ झूमते हुए नामांकन दाखिल करने पहुंचा। शंकर लाल ने अपने साथ एक मिट्टी का घड़ा भी रखा था, जिस पर बताया कि भारत आदिवासी पार्टी से राजकुमार रोत ने कड़ाना बैक वाटर गैंजी तक लाने का झूठा वादा किया था। उनके कार्यकाल में क्षेत्र का विकास था।